Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। बताना चाहूँगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है क्योंकि आज हम देखने जा रहे हैं awesome CSS border hover effect. आप देख सकते हो गाइस कितना ऑसम लगता है जब मैं हमारे मेन्यू पे हुबर करता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली हमारा ये जो बॉर्डर है वो फ्रॉम लेफ्ट से पहले बॉटम को आता है एंड then वापस ऊपर जाके छोटा हो जाता है एंड बहुत ही अच्छा एक कैमरा का जो क्लिक वाला जो इफेक्ट है वो हमें दिखाई दे रहा है। So guys without wasting any time हम इसको कैसे क्रिएट कर सकते हैं उसको अभी हम देख। एंड साथ ही साथ ये भी बताना चाहूंगा कि अगर आपको ऐसे ऑसम वीडियोस पसंद आते हैं CSS hover animation transform transition के ऊपर, तो गाइस मैंने बहुत सारे ऑसम एनिमेशन के ऊपर वीडियो क्रिएट किया, इसको जरूर चेकआउट कीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस आप देख सकते हो कि हमारा जो html का पार्ट है वो तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है, जहाँ पे simple we have this header. अगर आप हेडर ना लिखो तो भी चलेगा, you know nav बार है एंड then UL के अंदर मैंने एलआई लिया हुआ है, एलआई के अंदर एंकर टैग है, यूएल के अंदर एलआई, एलआई के अंदर एंकर टैग सिंपल, ठीक है। एंड एंकर टैग में एच रेफ दिया, इसमें आप कोई भी लिंक ऐड कर सकते हो, the moment user उस पर क्लिक करेगा तो वो वहां पे विजिट कर जाएगा। Then we have about का पेज एंड then यहाँ पे जानबूझ के दिखा है मैंने सर्विसेज पे अपने यूट्यूब का मैंने लिंक दे रखी है। The moment मैं अगर सर्विसेज पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो कि मैं अपने यूट्यूब के पेज पे रिडायरेक्ट हो जाता हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑसम है, ठीक है। एंड लास्ट में we have this our contact. तो html का पार्ट इतना ही है एंड हमारा जो css होगा एक एक्सटर्नल पेज होगा, that's why मैंने यहाँ पे उसको लिंक ऑलरेडी कर चुका हूँ। एंड अगर मैं आपको हमारा css दिखाऊं तो गाइस उसमें कुछ नहीं है, यूनिवर्सल ऑपरेटर में margin zero, padding zero, box sizing आज बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल एक प्ले करने वाला, तो आपको पता चलेगा। एक फॉन्ट फैमिली मैंने यहाँ पे दे रखी है and then we have this width, minimum height दे रखी है इतना, display grid, place item centre, जिसके चलते ये सब हमें सेंटर पे दिखाई दे रहा है एंड then background colour ताकि ये हमें दिखाई दे। अब एग्जैक्टली इतना कोड लिखने से हमें इतना कुछ तो मिलने वाला है नहीं, तो रियल में हमें कैसा दिख रहा है एंड बूम गाइस, तो रियल में मुझे कुछ अब इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी आपको दिखा we have our U L then L I and then anchor tag. तो सबसे पहले मैं यूएल को टारगेट कर देता हूँ, ठीक है। यूएल को टारगेट करके गाइस इसकी जो विड्थ होगी मैं कर देता हूँ हंड्रेड परसेंट एंड इसकी जो हाइट होगी let's go with hundred percent हम लिख नहीं सकते, इसकी हाइट छोड़ो गाइस अभी फिलहाल एज it is ही रहने देते इसको, ठीक है। This is it. चलो मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, हाँ एक और काम तो मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा क्योंकि यूएल के अंदर अगर आप देखोगे ध्यान से, so we have this list, हाँ यूएल के अंदर we have this multiple list. तो अब मुझे अगर इनको हॉरिजॉन्टली एक के बाद एक दिखाना है, ये फिलहाल क्या वर्टिकली एक के नीचे एक है, साइड बाय साइड वो हमारा होता है हॉरिजॉन्टली, उसको दिखाने के लिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, that is display flex, justify content center and three two one and boom guys. अब मैं खाली रिफ्रेश करूंगा, ये देखिए कितनी ऑसम तरीके से होगी। बट आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये डॉटेड हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो वो जो डॉट है उसको हटाने का बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है एंड that is UL के अंदर जो एल आई है लिस्ट स्टाइल नन, क्योंकि ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट वो हमें प्रोवाइड कर रहा होता है html, ठीक है। तो उतना लिखने I mean C S S provide कर रहा था, उतना लिखने मात्रा से वो गायब हो गया। अब जो कुछ भी है वो हमारा एंकर टैग है। सबसे पहले उसका कलर चेंज करो, उनके बीच में स्पेसिंग दो, ठीक है। तो कलर मैं चेंज कर देता हूँ सबसे पहले, And let's go with R G B, ठीक है। तो गाइस सिंपली दो सौ दस, दो सौ ग्यारह एंड then forty five, ये बेसिकली येलो कलर रहेगा। अब मैं अगर रिफ्रेश करूंगा तो कुछ आपको गाइस सो एक सेकेंड, सॉरी मुझे यहाँ पे एंकर टैग को you know target करना था। एंड अब अगर मैं दिखाता तो गाइस कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, बहुत ही ज़्यादा ऑसम। मुझे उनके बीच में थोड़ी स्पेस चाहिए, ठीक है। सो पैडिंग दे रहा हूँ मैं ऊपर और नीचे से, let's go with eight pixel, आजू एंड बाजू से let's go with fifteen pixel. And अब अगर ऐसा करता हूँ तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है गाइस। वो जो नीचे अंडरलाइन उसको हटाने का बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, text decoration none, control S save, refresh करता हूँ तो गाइस अब आप देख सकते हो कि वो जो अंडरलाइन था वो गायब हो चुका है। And now we need a border, ठीक है। तो वो बॉर्डर बहुत इजीली क्रिएट कर सकता हूँ। हम basically before and after pseudo elements का यूज़ करने जा रहे हैं। So for that I need to mention कि हमारा जो एंकर टैग है उसकी पोजीशन रिलेटिव, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ and let's go with before सबसे पहले, ठीक है। And it's super duper easy. तो कंटेंट आपका गाइस नथिंग, यहाँ पे इसकी जो विड्थ होगी लेट्स गो विथ हंड्रेड परसेंट, इसकी जो हाइट होगी let's go with hundred percent, simple, ठीक है। पोजीशन मुझे एब्सोल्यूट देना पड़ेगा। ऑल राइट, कंट्रोल एस से फिलहाल अभी आपको कुछ दिखेगा नहीं, सो मैं चलता हूँ border, let's go with top, ठीक है, टू पिक्सल सॉलिड। एंड ये वाली जो कलर है गाइस इसी को मैं करूँगा कॉपी, यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट। अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल, इतना करने से हमें टॉप पे दिखाई देगा। नाउ द प्रॉब्लम इज कि गाइस आप देख सकते हो कि चिपक रहे हैं लोग, हमें वो चिपका हुआ बॉर्डर नीचे ऐसा लग रहा है एक ही सिंगल लाइन के नीचे ये सब के सब आ गए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जब पोजीशन आप देते हो ना तो आप मार्जिन लेफ्ट मार्जिन राइट के बदले आप सिर्फ टॉप लेफ्ट इस तरीके से लिख सकते हो। टॉप जीरो, लेफ्ट भी कर देता हूँ जीरो, दिस इज इट. अब इतना लिखने मात्र से एंड बूम गाइस कुछ वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। Still there is no gap between two successive elements, या हमारा ये जो मेन्यू है तो मुझे उनके बीच में गैप चाहिए। तो अब हम क्या कर सकते हैं, पैडिंग के थ्रू तो कभी गैप आने से रहा, तो let's go with margin. Margin guys हम ऊपर नीचे से मतलब नहीं, लेकिन आजू बाजू से मैं टेन पिक्सल दूंगा तो एटलीस्ट उनके बीच में गैप आ जाएगा। एंड बूम गाइस, सो ये बहुत ज़्यादा ऑसम लग रहा है। अब मुझे खाली ये ऑल बाकी की जो रिमेनिंग थ्री डायरेक्शन है वहाँ पे भी मुझे चाहिए होगा, left, bottom and then right side, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एक और ऐड कर देता हूँ। All right, actually control C, ठीक है, control V, and instead of top I will go with left. बाकी सब कुछ सेम है, कोई डिफरेंस नहीं होगा। एंड दिस इज इट, इस तरीके से मुझे आ गया। अब सेम ये गेम मुझे यहाँ पे भी खेलना पड़ेगा, राइट एंड बॉटम में भी, ठीक है। तो उसके लिए गाइस मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ। सिंपली आप चाहो तो गाइस इन सबको एक साथ ही कर सकते थे, लेकिन मैं इस तरीके से कर रहा हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, टॉप के बदले, ठीक है, दोनों टॉप को मैंने एक साथ हाईलाइट की एंड नाउ यहाँ पे मैं लिख देता हूँ top and then bottom, this is it. And instead of left I will go with a right, इस तरीके से, ठीक है, दिस इज इट. तो इतना लिखने मात्र से अगर आप मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, तो आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ऑसम मुझे दिखाई दे रहा है। स्टार्टिंग में ये जो ऊपर की जो गिफ्ट वाला जो दिखाई दे रहा है गाइस, ये जो रैपर टाइप, ये नहीं था, राइट, ये नहीं था, बट अभी ये है। तो गाइस इस एक वीडियो में आपको बहुत सारे इफेक्ट्स देखने मिलने वाले। आप चाहो तो इसको एज it is भी रख सकते हो, ऐसा रखा है कि ये गिफ्ट में रैप करके रखा हुआ है। अब मुझे इसको हुबर इफेक्ट करना है जिससे ये छोटे छोटे दिखाई दे जब मैं हुबर करूँ। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा before and after pseudo elements है उनको मुझे हुबर इफेक्ट ऐड करना पड़ेगा। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से हुबर, ठीक है, ऑल राइट हुबर, इसी को वापस कॉपी करूँगा, पेस्ट, मुझे यहाँ पे कॉमा देना है क्योंकि दोनों को एक साथ मैं टारगेट करने वाला हूँ, क्योंकि दोनों की जो हुबर प्रॉपर्टी है वो ऑलमोस्ट सेम ही है। That's why कौन दो दो बार लिखेगा। तो मैं सिंपली यहाँ पे चलता हूँ, खाली मुझे ये जो विड्थ एंड हाइट है ना इसको छोटा करना है। मैं इसको करना चाहूँगा टेन परसेंट, ठीक है, एंड हाइट भी टेन परसेंट। The moment इसको रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो गाइस कितना ऑसम दिख रहा है। बट द प्रॉब्लम आप देख सकते हो कि ये छोटा लग रहा है, ये थोड़ा बड़ा लग रहा है। आई I mean mean, हमारी जो विड्थ है वो बड़ी लग रही है बट हाइट थोड़ी छोटी लग रही है। तो हाइट को मैं यहाँ पे let's go with twenty and अगर आप मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ ऑसम, नाउ सब कुछ बहुत ऑसम लग रहा है। तो आप चाहो तो इसको एज it is भी रख सकते हो। इस पर और खिलखिलाता हुआ इफेक्ट दिखाना हो तो गाइस मैं क्या करता हूँ, दोनों को एक सेकंड इसको टारगेट नहीं कर सकता मैं, पोजीशन एब्सोल्यूट को टारगेट करता हूँ यहाँ पे सिंपल इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ट्रांजिशन हमारी जो प्रॉपर्टी है 0.3 सेकंड्स में चाहूँगा कि दिखे हमें वो, इसको मैं हटा देता हूँ। अब आप देखो कि जो भी इफेक्ट्स हो रहा होगा वो ट्रांजिशन 0.3 सेकंड्स में हो रही होगी। तो आप देख सकते हो ये भी कितना नीट एंड क्लीन। तो गाइस एक इफेक्ट आपने ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। अब मैं दूसरा इफेक्ट ये दिखाता हूँ कि लेट्स गो विथ यहाँ पे, एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ transform rotate and then 360 degree, अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, सो अब आप देख सकते हो कुछ वो आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये सिंपल दिखाई दे रहा है, इसमें और थोड़ा जान दिखाने के लिए दूसरा इफेक्ट भी हो गया। तीसरा इफेक्ट ये होगा कि अगर आप इन दोनों के दोनों की जो ट्रांसफॉर्म की जो ओरिजिन है उसको आप चाहो तो from all the four direction खेल सकते हो। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ ट्रांसफॉर्म, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ ओरिजिन, कहाँ से चाहिए आपको, कहाँ से इफेक्ट स्टार्ट होते हुए दिखना चाहिए, let's go with left side. तो आप देखो स्टार्टिंग में जो मुझे दिख रहा था वो दिखे, देखो गाइस, है ना कितना ऑसम। तो I think जो स्टार्टिंग में हमने देखा था सिंपल वाला वो बहुत ही अच्छा एंड I mean वो ज़्यादा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ओवर लग रहा है। बट जो भी होगा इस ये इंपॉर्टेंट है, कभी आपने कुछ ऐसा देख लिया एंड आपको क्रिएट करना पड़ गया तो, है कि नहीं। एंड now मैंने आपको बताया था कि ये जो पोर्शन दिखाई दे रहा है ऐसा लग रहा है टॉफी को रैप कर देते हैं, टॉफी हम जो बचपन में खाते थे, तो उसको हटाने का सबसे बेस्ट पार्ट ये है। एंड मैंने स्टार्टिंग में कहा था बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, because जो एक्स्ट्रा पैडिंग है उसको ये हटा देता है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सिंपली अगेन इसको टारगेट कर रहा हूँ ताकि दोनों को एक साथ कोड लिख सकूँ। And this is it. So three two one and boom guys, see now अब आपको बताओ कैसा लग रहा है। तो गाइस थाना ये वीडियो कितना ज़्यादा ऑसम मैंने आपको दिखाया कि कैसे अब आप with the help of CSS आप बहुत ही ज़्यादा Awesome menu hover effect create कर सकते हो, बॉर्डर के साथ आप खेल सकते हो। मैंने एक वीडियो में आपको मल्टीपल इफेक्ट्स दिखाए कि आप बॉर्डर के साथ कैसे खेल सकते हो। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। I really hope आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बताना चाहूँगा ऐसे ऑसम वीडियोस अगर आपको पसंद आता है related to CSS animations, transitions, you know जितने भी इफेक्ट्स हो, हुवर इफेक्ट्स एंड ऑल, तो गाइस ये प्लेलिस्ट आप ही के लिए आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा।
एंड बताना चाहूँगा गाइस अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.